Good evening friends, welcome है आप सभी लोगों का आज के क्लास में, जो कि हमारा सेकेंड टॉपिक इसी क्लास का, इसी चैप्टर्स का है। That is हम लोग पढ़ रहे थे, that is fibre to fabric. आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए, जो हमारा दो पोर्शंस में पढ़ना था, बेसिकली पहला पार्ट्स में हमने ऊल को खत्म किया। अब जो इस पोर्शंस में हम लोग बचा हुआ रिमेनिंग पार्ट जो है mainly related to the silks, तो हम लोग उसकी बात करेंगे। याद रखिएगा, बहुत लोगों का कहना होता है कि जो फाइबर टू फैब्रिक चैप्टर है बोरिंग है, पढ़ाना क्या है। उन्हें सिर्फ ये नहीं पता है सर, आप न्यूट्रिशन चैप्टर्स के बाद जो है प्लांट्स में और भी चीजें हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितना इंपॉर्टेंट आज के फील्ड में अगर हम लोग बात करें फूड का, फूड हैबिटेट्स क्या है, जो लोग फूड हैबिट्स that means उसका जो लाइफ स्टाइल है, जितने फूड मॉडिफाइड हो चुके हैं, खाने के तरीके तौर बदल चुके हैं, उस तरह से हमारा ड्रेसअप भी बदल चुका है दोस्त। ड्रेसअप में जो क्वालिटी होती है कपड़ों की, वो फाइबर्स के ही बने होते हैं। तो कपड़ों की क्वालिटी जो हमारा बेसिकली सिल्क हो, कॉटन हो, ऊल हो गया, ये सब जो हम लोग यूज करते हैं, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हमें नहीं पता लोग क्यों बोलते हैं कि ये बोरिंग है। क्या आपको अभी तक बोरिंग लगा है? अगर नहीं लगा तो आइए हम लोग आगे बात करेंगे। और बोरिंग ऐसी इसलिए नहीं लगना चाहिए क्योंकि आप कोई भी कपड़ा देखते हैं उठा के, उसमें कितना परसेंट क्या है, ये सब हायर क्लासेस में जानना होता है। अगर आप इसको उतने अच्छे से जानते हैं तो आप बता सकते हैं किस टाइप का जो प्रॉपर होना चाहिए वो होना चाहिए हमारा कपड़ों कपड़ा का क्वालिटी। That means आज आप जानते होंगे बड़े से बड़े ब्रांड जो भी हैं, ड्रेसर जो भी ड्रेस के देख लीजिए, या आप मान मैं बात करता हूँ सपोज इनर गारमेंट्स की जॉकी की मैं बात कर दूँ, रेमंड्स की मैं बात कर दूँ, अगर एलन सोली की बात कर दूँ, पीटर्स patna इंग्लैंड की बात कर दूँ, और भी पता नहीं कितने सारे ब्रांड्स हैं। ये सारे जो भी ब्रांड्स हैं, यहाँ तक कि ब्लू डायमंड्स भी हैं, सियाराम्स है, तो सभी जो ब्रांड्स के कपड़े आते हैं उन सब में क्वालिटी जो होता है वो डिफर करता है। अगर मैं बात करूँ इस चैप्टर्स में, इस चैप्टर में बेसिकली हम लोग वही समझेंगे। तो यहाँ पर एक डायग्राम मैंने डिस्कस करने की कोशिश की थी। तो ये डायग्राम जो है शो करता है दो चीजें। ये पेड़ पे चढ़ना है, पेड़ पे जो होता है ये मलबरी का पेड़ है, मलबरी के पेड़ पे हमारा क्या होता है कोकून, ये इंसेक्ट इसमें प्रेजेंट होगा, ये सिल्क वगैरह प्रेजेंट होता है सेरिकल्चर से। इसको तोड़ तोड़ के इसमें जमा करना होता है और जाके ये जितने जितने इस तरह से कंटेनर जो बने हुए हैं, ये सारे कंटेनर जो देखेंगे आप, इसमें क्या करते हैं हम लोग वो सिल्क वॉर्म का जो हमारा जो बनता है लीफ पे कोकून टाइप स्ट्रक्चर, उसको हम लोग कलेक्ट करते हैं। फिर इसी डायग्राम में मैंने अटैच करने की कोशिश की है इंडस्ट्रियल वाले को, that is फिर हम वहां से प्रोसेसिंग करते हैं इंडस्ट्री में, तब जाके हमारा सिल्क का क्लोथ जो भी हम लोग ऑब्टेन करते हैं इस तरीके से करते हैं। तो हम लोग बात करते हैं लार्ज इंडस्ट्रियल, अगर हम बात करते हैं on the basis of large volume, तो हमारा जो क्लोथ का प्रोडक्शन है वो बहुत ही ज्यादा होगा। ज्यादा तभी हो पाएगा जब हम इसमें साइंटिफिक तरीका से कर पाएंगे। तो साइंटिफिक तरीका वो पैटर्न क्या है जिसमें कि हम लोग सिल्क पढ़ेंगे, सिल्क की प्रोडक्शंस की बात करेंगे, जो प्रोसेस होगा सेरीकल्चर की बात करेंगे, सारा का सारा प्रोसेस हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। तो सबसे मैंने पहले आपको बताता हूँ, दो मेजर पढ़ना था हम लोगों ने, पहला उल पढ़ लिया था, ये आपको पता है। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, सिल्क की बात करेंगे। तो सिल्क में बच्चों आप ये देखोगे कि जो हमारा फाइबर है, that is जो सिल्क है वो नेचुरल फाइबर्स में एग्जाम्पल आता है, जो कि हमारा क्या है ऑब्टेन्ड होता है फ्रॉम एन इंसेक्ट। इंसेक्ट की अगर मैं बात करूं तो यो हम लोग बोलते हैं इसको सिल्क मॉथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिल्क मॉथ बोलते हैं। अब ये मॉथ जो वर्ड यूज करना होता है वो एक तरह से आप बटरफ्लाई टाइप का स्ट्रक्चर है, वो ऐसा ही छोटा सा होगा, सिल्क प्रोड्यूस उसके सलाइवरी ग्लैंड से, माउथ से, तो ये चीज है। So silk fibres are also animals fibre, क्योंकि अगर आप हायर क्लास में जाएंगे, आप क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो एनिमल्स के क्लास किंगडम में ही क्लासिफिकेशन के दौरान आपको ये बताया जाएगा जो इंसेक्ट है आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है वो इसी का पार्ट हो जाता है। तो silk worms spins the silk fibre. अब देखिए स्पिन समझते हैं ना, घुमा के घुमा के, तो सिल्क वर्म क्या करता है, वो पूरा स्ट्रक्चर बनाता है सिल्क फाइबर का। तो silk fibre is made up of a proteins, उस हम बात करेंगे नेचुरल फाइबर्स की। अगर उसमें देखिए तो अलग अलग प्रोटीन्स हमारे प्रेजेंट होंगे सिल्क वाले में। तो हमारा देखिए सेरीकल्चर की बात करेंगे तो सेरीकल्चर का मतलब क्या हो गया, सिल्क फार्मिंग। अब वर्ड फार्मिंग इसीलिए बोलते हैं, on a large scale we can obtain the enormous amount of silk. तो rearing of silk worm, rearing मतलब हो गया कल्चर करना, किसका, वो इंसेक्ट का, हम लोग बात करते हैं सिल्क मॉथ का। For obtain silk is called sericulture. तो सेरीकल्चर ये हम लोग टॉपिक यूज करते हैं, ये वर्ड यूज करते हैं इस टॉपिक में, ताकि हम लोग क्या बता सके ऑन अ लार्ज स्केल हमारा प्रोडक्शन किसका होगा, सिल्क वॉर्म का होगा। और सिल्क वॉर्म that means हमारा जो ये इंसेक्ट है उसके सिल्क का प्रोडक्शन हो जाएगा। तो sericulture very old occupation in India, क्योंकि इंडिया टेक्सटाइल्स के मामले में बहुत पहले से जाना जा रहा है। सिल्क पहले उसका आप बहुत सारा हिस्टोरिकल आप जानते होंगे, सिल्क का प्रोडक्शन पहले चाइना पे ये भी पता था, फिर इंडिया उसका जो मेजर बना, फिर इंडिया से चाइना लोग रूट यूज करते थे, सारे आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे। तो इंडिया जो है वो हमारा प्रोड्यूस करता था a lot of silk on a commercial scale for a commercial scale. और हम लोग कह सकते हैं सिंस बिफोर, हम लोग बात करते हैं इंडिपेंडेंस से भी पहले की बात है ये। तो कहने का मतलब क्या है, before we discuss the process of obtaining silk, it is necessary to know the interesting life history of the silk moth. अब आता है, जैसे आप ये मान के चलो आपका ये लाइफ स्टाइल है, आप अभी छोटे बच्चे हैं, आप बड़े होंगे, आप हाईएस्ट कॉलेज में जाएंगे, यूनिवर्सिटीज में जाएंगे, फिर आप वहां पर अच्छे जॉब करेंगे, अपना बिजनेस करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, जो हम लोग बोलते हैं।
या आप सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे, ये जो भी आप करेंगे, ये सारे फैक्टर्स आपको एक अच्छा सफल इंसान बनाएगा। फिर वो आपकी प्रोडक्टिविटी होगी, फिर आप समाज में कुछ अच्छा करेंगे। तो ये अलग अलग स्टेज पे आप जो लाइफ को अपना समझ पा रहे हैं, इससे हम लोग को ऐसे कोरिलेट करना है कि जो सिल्क मोथ है वो भी अपने लाइफ स्टेज पे हमारे लिए, that means वो क्या कर दे रहा है, फॉर हमारे लिए कहने का मतलब कि वहां पर वो प्रोड्यूस कर रहा है सिल्क और हम लोग उसको यूज कर पा रहे हैं। तो कौन सा स्टेज है, क्या लाइफ का पर्पस है, क्या मोटिव है, ये बात करेंगे। तो लाइफ हिस्ट्री जो हम लोग पढ़ते हैं, that means from birth to death, और फ्रॉम बर्थ टू डेथ का जो टाइम पीरियड है उसमें हमारा ये silk worm that is silk moth produce करेगा सिल्क को। अब देखिए सबसे पहला बात, इंसेक्ट है, इंसेक्ट में मेल फीमेल दोनों होगा। तो जो फीमेल सिल्क है वो ले करती है egg on mulberry leaves. Mulberry Hindi में हम लोग तूत पढ़ते हैं, ये मलबरी का प्लांट, तो मलबरी के प्लांट पे उसका लीव्स देखेंगे, ये लीव्स पे क्या कर दिए, एग को लाई कर दिए, एग। ये जो एग होता है वो हैच्ड होगा, these egg are hatched in very small larva within a week. एक वीक के अंदर क्या होगा, ये हैच कर जाएगा। जब ये हैच होगा, अब यहाँ पर समझिए, जब ये हैच हुआ इस तरह से ये ब्रेक हो गया, ये ब्रेक हो गया, ये ब्रेक हो गया, हैच हो गया। आप यहाँ से ये समझेंगे, जैसे ये हैच होता है, जो लार्वा से हमारा क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, ये लार्वा से हमारा प्रोड्यूस हो जाएगा स्मॉलर। तो larva of silk moth are called caterpillar बोलेंगे और सिल्क वॉर्म। और ये जो हमारा सिल्क वॉर्म है वो फीड करता है मलबरी लीव्स को, तो यहाँ से इसको खाना शुरू कर देगा और जैसे से खाएगा ये छोटा सा कीड़ा इस टाइप का बन जाएगा, इस टाइप का बन जाएगा, थोड़ा थोड़ा पैर निकला हुआ टाइप का ये बन गया। जब साइज इंक्रीज किया तब, अब जब साइज इंक्रीज होता है तो हम लोग बोलते हैं development of cocoon. When silkworm your caterpillar is ready to enter the next stage of its development called pupa, first जो होगा weaves a net to hold itself, अपने आप को पहले क्या करेगा, covering. Then it swing its head from the side to side. During this movement head the silkworm secrete fiber made of protein which hardens on exposure to air and become silk fiber. तो वो जो हमारा क्या कर रहा है, सेक्रेट कर रहा है, तो सेक्रेट करने के लिए जो silk worm secrete fiber made into the proteins, तो ये माउस अपना सेक्रेट किया और इसके ऊपर ये क्या हो गया, एक कवरिंग बना लिया और एयर से आते हुए ये हार्ड हो गया। सून the silk worm और कैटरपिलर कवर इटसेल्फ, अपने आप को इसके अंदर में कवर कर लेता है। क्या कर लेता है, अपने में अपने अंदर इसको आपको कवर कर लिया, और ऊपर से क्या हो गया, फाइबर टर्न्स हो गया। तो वही by silk fibre and turns into the pupa. अब यहाँ पर याद रखिए, हमने पहले जो बात की, हमने पहले क्या बात की, एग ले किए, एग ले करने के बाद कैटरपिलर ग्रो हुआ, फिर क्या बन गया प्यूपा में, और उसके ऊपर जो कवरिंग हो गया ये क्या बन जाएगा, कोकून। तो यहाँ पर आप ये कर सकते हैं, इसके ऊपर पूरा कवरिंग है ये सिल्क वाला, और इसके अंदर क्या चला जाएगा, ये insect that is silk moth, और ये बन जाएगा स्ट्रक्चर क्या, cocoon. Silk worm continues to develop, insect की बात कर रहा हूँ, इसके अंदर जो इंसेक्ट होंगे वो डेवलप होगा डेवलप होगा और इस तरह से बड़ा बन जाएगा। और जब वो बड़ा हो जाएगा in the form of pupa inside the cocoon to form the silk moth. अब यहाँ पर से देखिए, तो in order to produce silk the silk worm developing inside cocoon as is not allowed to mature into the adult silk moth. अब इसके अंदर ये हुआ तो मैच्योर कर पाएगा, नहीं कर पाएगा इनसाइड, तो क्या करना चाहिए, वो बाहर आना चाहिए। So as soon as cocoon is formed it is used to obtain silk worm and developing silk worm gets killed. अब देखिए होता क्या है, उसको ये हैच करके बाहर आके निकलना चाहेगा, और हम लोग क्या करना चाहेंगे, वहां से उसी कोकून वाला स्ट्रक्चर को कलेक्ट करके हम ये जो ऊपर का सिल्क है वो निकालना चाहेंगे, और अंदर जो इंसेक्ट है उसको डेड हो जाएगा वो। तो some of the silk worm as pupa are however allowed to live and mature into the silk moth so that they can lay egg to produce more silk. कुछ कुछ को बाहर निकलने देते हैं ताकि वो क्या करे, हैच करके बाहर निकले और और जा बहुत सारा एग प्रोड्यूस कर दे। बाकी वो क्या करते हैं, हम लोग उसको वहां से कलेक्ट कर लेते हैं। There is a variety of silk moth which look very different from each other, है ना, on the basis of texture. हम लोग बात कर सकते हैं टेक्सचर के बेसिस पे अलग अलग होगा, है ना। उसके बाद जो पॉइंट है, and the silk yarn they yield is different in textures, that is coarse, smooth, shiny, fine materials, ये सब के बेसिस पे। तो जो सिल्क मॉथ की बात करेंगे वो अलग अलग होता है। जैसे तसार सिल्क हमारा इंसेक्ट के बेसिस पे type different type of moth के बेसिस पे, फिर कोसा सिल्क पढ़ना है, मोगा पढ़ना है। We obtain different cocoon and spun by different types of moth, so different types of silk we obtained. The most common silk moth क्या है, मलबरी का है, ये सिल्क मॉथ, ये याद रखेंगे। और जो सिल्क ऑब्टेन्ड होता है दोस्त, वो आप देखेंगे cocoon of the mulberry silk moth, ठीक है। तो हमने बात किया मलबरी का, तो मलबरी सिल्क जो होता है सॉफ्ट होगा, थोड़ा लस्चरस होगा, इलास्टिक के साथ साथ जो होगा can be dyed in beautiful colours, और कलर्स के बेसिस पे क्या कर पाएंगे, उसको अच्छे से हम लोग कलर कर लेंगे, तो that means रंग सकते हैं। तो ये हमारा डिफरेंट तरीका हो गया। आपको फिलहाल याद वही रखना था जो हमारा कोकून डेवलप होता है। अब यहाँ पर समझते हैं थोड़ा प्योर और आर्टिफिशियल सिल्क का क्या कॉन्सेप्ट है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। तो pure silk is obtained from the cocoon of the silkworm and made up of proteins, और आर्टिफिशियल जो होगा वो वुड पल्प से बनाएंगे और वो भी मॉडिफाइड प्लांट टाइप का होगा सेलुलोज से, वो भी सिल्की लाइक स्ट्रक्चर्स देगा, तो हम लोग उसको एज आर्टिफिशियल सिल्क कह सकते हैं। Just like silk wool also made of protein, so a piece of, है ना, यहाँ पर woollen fabric also burns giving the smell of burning hair, same types हो गया। The thread which gives the smell of burning paper later will be cotton fibre. देखो उसको देखेंगे दोनों सेम चीज, तो कॉटन एंड पेपर बोथ जो है, ये पेपर प्लांट का हो गया, कॉटन आपका ये भी प्लांट से हो गया, ठीक है। बोथ are carbohydrates है। Paper is made of cellulose obtained from the wood pulp, so on burning cotton paper both give similar smells. तो ये चीज ध्यान रखेंगे। अब आता है from the cocoon to silk. अब देखिए कोकून जो हम लोग ऑब्टेन किए थे लीफ से, इस वाले लीफ से पोर्शन से, अब ये जो कोकून है बाबू, इसको हमको क्या करना है, सिल्क इससे ऑब्टेन करना है। तो सिल्क मॉथ इसके अंदर इंसेक्ट है, ये रियर्ड होगा and their cocoons are collected to get silk. तो इसको यहाँ से क्या करना है, पत्ता पर से हम लोग कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करके सारा क्या करते हैं, कंटेनर में रखते हैं, जो कि हमने फर्स्ट डायग्राम में देखे। अब यहाँ तक क्या होता है, रेयरिंग। अब फीमेल सिल्क मॉथ जो एग करती है वो hundreds of egg at a time. अब जो एग होगा वो स्टोर होगा carefully on the strip papers, है ना, ऑफ क्लोथ्स, या sold to the silkworm farmers, उसको बेच दीजिए या उसको आप कलेक्ट करके रखिए। Farmer keeps egg under hygienic conditions, they warm them to a suitable temperature for the larva to hatch from the. अब उसको क्या करते हैं, पानी में रख के भी ऐसे हीट करते हैं ताकि लार्वा मर, उसके अंदर से हैच होकर बाहर भी आ जाए या फिर मर ही जाता है वो। Larva are kept in the clean bamboo trees along with the young and freshly chopped mulberry leaves, उसके साथ रख दिए ताकि वो और ज्यादा खाएगा। मतलब क्या किए, कोकून को लाए, वहां से जो उसके अंदर था इंसेक्ट वाला वो पार्ट बाहर आया। इसे आपको डायग्राम आप यहाँ से इसका मैं आपने इसमें एक डायग्राम आपको नहीं बताया हूँ, आप यहाँ पर समझ सकते हैं जो लीव्स होंगे स्ट्रक्चर होगा, है ना, ये जो लीफ का स्ट्रक्चर हो गया, तो ये बहुत सारा लीफ रहता है। लीफ में हम क्या करते हैं, बहुत सारा जो सिल्क मॉथ है उसको रख देते हैं। आप ऐसे समझ लीजिए, आप मार्केट जाते हैं, पालक साग लाते हैं, टोकरी में रखते हैं अपने घर में किचन में बास्केट में। आप यहाँ पर भी क्या कर दीजिए, मलबरी का लीफ रख दीजिए। जो हमारा आप ये कह सकते हैं जो सिल्क मॉथ है वो सिल्क मॉथ ईट करेगा मलबरी को, लीव्स को। इसलिए आप कह सकते हैं larva kept in clean bamboo tray, है ना, बम्बू का ट्रे उसे टोकरी बनाए हुए, along with the young and freshly chopped mulberry leaves. जब वो मलबरी लीव्स को ईट कर रहा है तो पच्चीस से तीस दिन के अंदर silkworm stop eating and start spinning the cocoon. फिर से वो सारा सारा कीड़ा क्या करेगा, बहुत सारा कोकून अपने ऊपर बनाना शुरू कर देगा। तो आप बार बार जाके हमको पेड़ पर से चुन के लाना नहीं पड़ेगा, नहीं तो हर बार चढ़ते जाइएगा उतरते जाइएगा तो दिक्कत है। तो क्या करना है, बहुत सारा कीड़ा ला के रख देना है और मलबरी का रीफ रख देना है कॉर्नर में, तीन चार जगह पांच जगह जो हमारा फार्म होता है इंडस्ट्री का, उसमें वो धीरे धीरे क्या होता है वो बनते जाता है। फिर वहां से चुन चुन के निकालते जाइए और इंसेक्ट का रेयरिंग करते जाइए। तो स्मॉल रैक्स और ट्विग्स में भी provided into the tray to which cocoon get attached. आराम से वो खाते जाएगा और आपको silk as a produce cocoon बनाते जाएगा।
तो कोकून जितना कलेक्ट करेंगे, बॉइल्ड करेंगे वाटर में, kill the insect inside them and resulting fibre is known as raw silk. अब वहां से जो कोकून का ऊपर जो कवरिंग बचा उसको हम लोग रॉ सिल्क बोल दिए। अब उसको हमको क्या करना है, सेपरेट आउट करना है, प्रोसेसिंग करना है, फिर रीलिंग आउट करना होता है। तो processing of taking out fibres from the cocoon, तो कोकून जो एक स्ट्रक्चर हो गया, लाइफ स्टेज हो गया, उससे हमने क्या निकाल लिया, फाइबर्स निकाला। कौन सा, सिल्क फाइबर, जिसको हम लोग बोल देते हैं रीलिंग ऑफ सिल्क। और रीलिंग डन करते हैं स्पेशल मशीन के द्वारा से, fibres are spun into the silk में, वापस उसको क्या कर देंगे, थ्रेड को सबको मिला के एक हम लोग फिर से उसको क्या करते हैं, यार्न में कन्वर्ट करके फिर हम उसको किसको देते हैं, वीवर्स को, जो कपड़ा बुनने का काम करता है। तो बहुत सारी आप ओल्ड जब हिस्ट्री पढ़ेंगे या फिर मूवीज देखेंगे तो आपको उसमें देखा जाएगा कि जो थोड़ा थोड़ा सिल्क का कोकून टाइप का दिया जाता है उसको कन्वर्ट करके बनाया जाता है सिल्क का फाइबर्स। फिर सिल्क के फाइबर से एज ए थ्रेड बन गया। अब वो थ्रेड को कंपनी से क्या करेंगे, फिर से वापस हम क्लोथ का बना सकते हैं, चाहे वो आपका साड़ी हो चाहे वो किसी और क्लोथ का हो। तो सिल्क से जो भी कॉस्टली हमारे हमारे जो भी गारमेंट्स होंगे वो बन जाएंगे। अब देखिए ये तो हो गया सिल्क ऑब्टेनिंग। अब यहाँ पर दो चीज बेसिकली समझना है दोस्त। समझना पहला ये है, एक हम लोग बात करते हैं ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स। ऑक्यूपेशन का मतलब हो गया आप जो भी काम करते हैं, जैसे अगर मान लीजिए रेडिंग ऑफ सिल्कवॉर्म कर रहे हैं, रेडिंग ऑफ अगर मान लीजिए उल का कर रहे हैं, सिप का कर रहे हैं, तो उल ही हो गया प्रोडक्शन। तो इस केस में क्या हो जाएगा कि जो भी डिजीज रिलेटेड हो जाएंगे टू the occupations, तो जो आप काम कर रहे हैं उस काम के वजह से अगर आपको बीमारी आ जाए तो ऑक्यूपेशनल डिजीज है। हाँ, आज बोलचाल की भाषा में कह देंगे कि अभी जो वर्क हम लोग करते हैं वो जिससे मान के चलिए आप समझ लीजिए आप फैक्ट्री में, बड़े बड़े फैक्ट्री में कर रहे हैं तो वहां से भी आ जा रहा है, तो वो भी हमारा ऑक्यूपेशनल डिजीज में आएगा, हजार्ड्स में आएगा। तो आपको बेसिकली जो इस चैप्टर्स में उल और सिल्क के साथ जो पढ़ना है वो दोनों पढ़ना है। अगर हम उल की बात करें तो ऑक्यूपेशनल हजार्ड्स पढ़ना है उल के रिगार्डिंगली। तो कहने का मतलब पॉइंट ये हो जा रहा है जो उल इंडस्ट्री है बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है, उल की बात कर रहे हैं, है ना। बहुत सारे इंडियन फैमिली जो भी हैं पहले तो अपना लाइवलीहुड इसी से अर्न करते थे, अभी भी बहुत सारे करते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं आसाम हिमाचल प्रदेश साइड उधर, तो आप उल तो देखे ही थे, अभी हिमाचल प्रदेश था, गुजरात था, सब कुछ दिया हुआ। तो that means जो मेनी पीपल्स हैं इन the country वो अपना लाइवलीहुड कर रहे हैं। अब यहाँ पर कैसे, तो आप यहाँ पर बात समझिए, हमने क्या किया, जो सीफर्ड है, मैंने आपको पढ़ाया चरवाहा जो भेड़ चला रहा, बकरी चला रहा, उसमें क्या किया कि जब समर सीजन I तो उसने सिवरिंग की, और that means जो भी जितने भी कलेक्ट कर लिए वो सारे हेयर या इसको बोलते हैं फ्लीस, एफ डब्ल्यू सी, ये फ्लीस को कलेक्ट करने के बाद जो है सॉर्टिंग, मतलब उसको हमने क्या किया एक तरह से वॉश आउट करना होता है विथ वार्म वाटर्स। तो सॉर्टिंग मतलब separation of fleece sheep into the fibres of different qualities. तो ये जो करने का तरीका को हम लोगों ने पढ़ा था सॉर्टर्स बोलते हैं, सॉर्टिंग। अब सॉर्टिंग के तरीके, अब जो करने वाले सॉर्टिंग प्रोसेस को उसको हम लोग सॉर्टर्स बोलेंगे। तो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पर सॉर्टर डिजीज को एक तरह से occupational disease in case of wool industries. अब यहाँ पर बात ये याद रखना है कि सॉर्टर्स जो जॉब है वो वेरी रिस्की माना जाता है, sometimes infected by the bacterias होते हैं। किसमें? हमारे जो फ्लीस होते हैं, हेयर स्किन होते हैं उसमें कौन सा बैक्टीरिया, तो एंथ्रेक्स काउज करने के लिए हम लोग बात करते हैं, जो बैक्टीरिया हो गए एंथ्रेक्स, that means अब वो डिजीज क्या करेंगे, वो डेली ब्लडेड डिजीज है। हो सकता है पीपुल में high risk working in the field या industry due to the nature of their work, तो उससे उनको अगर डिजीज हो जाए तो फिर प्रॉब्लम होगी, बैक्टीरियल डिजीज है वो जनरली हम लोग कह सकते हैं जानलेवा भी हो सकती है अगर अनचेक्ड रह गया तो, अदरवाइज क्यूरेबल है। अब ध्यान रखना है, दूसरा हम लोग को पढ़ना है सिल्क। क्या सिल्क से रिलेटेड कंट्री, हाँ सिल्क से रिलेटेड अगर इंडस्ट्री की मैं बात करूँ उससे भी सर कोई डिजीज होगा? बिल्कुल होगा भाई। तो अब हम लोग बात करते हैं बेसिक जो डिजीज है वो आपको एलर्जी याद रखनी होती है। तो सिल्क, अगर मैं बात करूँ सिल्क इंडस्ट्री की, तो सिल्क इंडस्ट्री में आप देखेंगे जो वर्कर्स होते हैं वो लॉन्ग समय तक अगर रह गए किसमें, तो वो आपको याद रखना है, that means time to reel the silk into yarn. अब जो रील बना के पूरा यार्न बड़ा अवस्था करना है, उन इन that cases में जो होगा वो अफेक्टेड हो जाते हैं अर्थराइटिस से, क्योंकि बैठ के पूरा फाइन थ्रेड होता है, वो बैठ के लपेट रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं। अब तो बहुत सारे मशीन्स वगैरह आ गए, तो थोड़ा आदमी को राहत भी है। पहले के जमाना में ये सब डिजीज ज्यादा कॉमन था। They also develop problem such as, हम लोग बात करते हैं बैक पेन हो गया, स्किन का डिजीज हो जाए, इंजरीज हो जाए, क्रिएटिव प्रॉब्लम्स हो जाए, है ना, ये सब चीज बात करते हैं। और साथ ही साथ as their works area is purely ventilated. अब यहाँ पर दिए ये क्रिएटिनिज्म होना चाहिए, स्किन से रिलेटेड होगा, ये क्रिएटिव ना होके यहाँ पर क्या होना चाहिए, स्किन होना चाहिए, थोड़ा सा पॉइंट मिसप्रिंट होगा। अब हम बात करते हैं as the work area is poorly ventilated, अगर अच्छे से उस एरिया में नहीं है तो डाइज वगैरह यूज होते हैं, उसका जो फ्यूम्स होता है वो भी हमारे नेजल चैम्बर के लिए बहुत ही हार्मफुल है। तो नेजल चैम्बर में जैसे वो आ गया आपको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम कर दिया, और फिर सीवियर ही हो गया तो आपको आस्थमा और ब्रोंकाइटिस भी हो जाएगा। इन that case आप अच्छे से सांस लेना भी नहीं पाएंगे। तो during rearing process carbon monoxide भी रिलीज होता है। क्यों? क्योंकि कोल वगैरह जो जल आते हैं उसमें क्या होता है, इनकम्प्लीट कंबशन से अगर कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज हो रहा है, इन that case क्या होगा, हमारा हेमोग्लोबिन कंटेंट भी कम हो जाएगा, एलर्जीज का हो जाएगा, इरिटेशंस होगा और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो जाएंगे। तो ये आपका ऑक्यूपेशनल डिजीज था related to the silk industries. तो अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर्स में। अभी तक का जो बायो का पोर्शन था हमने शुरुआत की, तीनों चैप्टर्स हमने खत्म किए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे वेदर्स, क्लाइमेट एंड एडेप्टेशंस वाला। तो कोशिश करेगा फ्रेंड, कोशिश करना है आपको, जो भी आपके डाउट्स हो वो जरूर पूछिए और अपने दोस्तों को वीडियो जरूर शेयर कीजिए। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much.